किचन की कुछ ऐसी टिप्स और Tricks जिसे जान के बेहद ही खुश होंगे आप। शायद आपने ये Tricks ना कभी सुनी हो, ना कभी देखी हो। इन्हें देख के, इन्हें सुन के आपको ऐसा फील होगा कि शायद अब आप किचन का काम और स्पीडली कर सकते हैं। कुछ ऐसे बेनिफिट्स जो शरीर के लिए आपको मिल सकते हैं, किचन के लिए आपको मिल सकते हैं, कुकिंग के लिए आपको मिल सकते हैं। तो चलिए अपनी बढ़िया बेहतरीन किचन टिप्स के साथ शुरू करते हैं। घर में हमारे जो चाय वाला ये कैटल होता है या ऐसे कोई बर्तन होते हैं, पतीला, डोंगा, वो नीचे से जलने के कारण कभी-कभी पीला पड़ जाता है। उसको इंस्टेंटली पीला रिमूव करने के लिए थोड़ा सा डाल दीजिए उसके ऊपर बेकिंग सोडा और साथ ही में डाल दीजिए थोड़ा सा विनेगर। इसका इंस्टेंट रिएक्शन होगा और जो भी नीचे से जलापन होगा वो इस कैटल से बहुत ईजिली एक स्क्रबर की मदद से हमने हटा लिया है। देखिए दोस्तों कितना इंस्टेंट रिएक्शन हुआ है, कितना इंस्टेंटली ये क्लीन हुआ है। इतने ही इंस्टेंटली ये क्लीन होगा। आप भी अपने घर पे थोड़ा सा बेकिंग सोडा और ऐसे विनेगर डाल लें। अगर बेकिंग सोडा से पूरा रिएक्शन ना हो तो आप सोल्ट प्लस विनेगर को भी करके देख सकते हैं। किस टाइप से जला है उस पर डिपेंड करता है कि बेकिंग सोडा या नमक डालना है विनेगर के साथ। आप डाल के देखेंगे इंस्टेंट रिएक्शन होगा और आपके कैटल जले हुए एकदम क्लीन हो जाएंगे। ऐसे हमारे कॉकरोचेस जो किचन में आ जाते हैं उन्होंने नाक में दम कर दिया होता है, जर्म्स फैलाते हैं, बैक्टीरिया फैलाते हैं और हमें इनको जल्द से जल्द भगाना है। इसके लिए हमने थोड़ा सा आटा और बोरिक एसिड मार्केट में इजीली मिलता है। आटे में थोड़ा बोरिक एसिड मिक्स कर लिया, थोड़ा सा ही आटा लिया है, एक चम्मच भर के बोरिक एसिड डाला है। अब जिस पानी से हम ये आटा गूंदेंगे उसमें भी अब हम बोरिक एसिड मिलाएंगे। तो अब मैंने क्या करा, साइड में भी एक कटोरी में थोड़ा सा पानी लिया है जिससे आटा गूंदेंगे। इसमें भी एक चम्मच बोरिक एसिड डाल के इसको अच्छे से घुमाएंगे। और अब दोस्तों इसी बोरिक एसिड वाले पानी से इसी बोरिक एसिड और आटे का मिश्रण जो है वो तैयार करेंगे। अब आपको क्या करना है, कॉकरोचेस को भगाने के लिए ये बहुत ही बढ़िया रामबाण नुस्खा है। आप इस आटे को इस बोरिक एसिड वाले पानी से मलिए और उसके बाद इसकी छोटी-छोटी गोलियां बनानी है आपको। आटा आपने फटाफट से मल लेना है। फ्रेंड्स, इस नुस्खे से मेरे घर के कॉकरोचेस तो भाग गए हैं, आपको भी बेहद मदद कर सकती है कॉकरोचेस भगाने के लिए। तो चलिए इस आटे को गूंदने के बाद इसकी छोटी-छोटी बॉल्स बना लेते हैं। उसके बाद जहाँ भी कॉकरोचेस आके आपको डिस्टर्ब कर रहे हो, फ्रिज के कोने में, आपके सिंक के पास, आपके गैस के बर्नर्स के पास, आपके घर की डब्बियों में, घर की डब्बियों के पास, जहाँ पे आप कबर्ड में अपने मसाले वगैरह रखते हैं, ये हर जगह रख सकते हैं। बहुत काम की चीज़ है। कॉकरोचेस हो जाएंगे 9 2 11। आजमा के देखिएगा, मेरे कॉकरोचेस भागे हैं। ऐसे ही घर में चींटियों ने भी परेशान कर रखा है, कभी किचन में आती हैं, कभी वॉशरूम में, कभी खाने की चीज़ों में। तो अब हमने क्या करा है, चलो भाई चीनी में तो लौंग डाल के चीनी को बचा लेंगे, इसको एयर टाइट में बंद कर लेंगे, चलो चीनी में तो नहीं आएगी। लेकिन बाकी घर के कोनों का क्या करें, उसके लिए हम एक बढ़िया मिश्रण तैयार करेंगे। हमने आधा पानी लेना है बॉटल में, स्प्रे बॉटल में, और आधा विनेगर।
इस मिक्सचर को हमने बनाना है, बहुत ही बढ़िया चींटियों के लिए डिसइनफेक्टेंट बन चुका है। इसको अब हम फटाफट से बंद कर लेते हैं इस डिसइनफेक्टेंट को जो हमने तैयार कराया आधा पानी आधे विनेगर से, और स्प्रे कर दें जहाँ जहाँ आपके घर में चींटियाँ आती जाती रहती हैं। चींटियाँ वहाँ से नौ दो ग्यारह हो जाएंगी। अब ये स्प्रे खाने की चीज़ों में तो नहीं डाल सकते, तो आटे को कैसे बचाना है, उसमें तेज पत्ता डाल लें। जैसे चीनी में लौंग डाला, आटे में तेज पत्ता डालें, इसमें भी चींटियाँ नहीं आएंगी। तो चलिए, घर में दो टाइप के मेटल्स होते हैं स्टील के अलावा, पीतल और तांबा, जिसमें जो जोत है वो हमारी पीतल की है और ये प्लेट, ये बॉटल तांबे की है। तो दोनों को साफ करने का तरीका अलग-अलग है। पीतल को देखिए दोस्तों, हमने एक तरफ दिखा रहे हैं कितना गंदा है और एक तरफ कितना साफ हो गया नीचे छोटी फोटो में। तो देखिए इसको साफ कैसे करना है। पीतल को साफ करें कोलगेट की मदद से। कोलगेट जो भी व्हाइट कलर का आपके पास टूथपेस्ट हो घर में, उसको अच्छे से रोटेट कर लें। ये एकदम साफ सुथरा उंगलियों से इसको अच्छे से रोटेट करें और उसके बाद पीतल को वॉश करके देखना, बहुत बढ़िया रिजल्ट निकलेगा। वहीं तब तक इसको छोड़ते हैं थोड़ी देर के लिए और तांबे का आपको इंस्टेंट रिएक्शन बताते हैं। तांबे के ऊपर तो डालो थोड़ा सा नमक और इसके बाद इस पर डाल दो थोड़ा सा विनेगर। इतना जल्दी इंस्टेंट रिएक्शन होगा विद इन फाइव सेकेंड्स क्लीन। मैं अब आपको दिखाऊंगा एक सेक्शन जहां हमने नमक और विनेगर डाला है और एक सेक्शन जहां नहीं डाला है, कितना ज़्यादा डिफरेंस आएगा। चलो, जब तक ये रिएक्ट करती है इंस्टेंटली, तब तक प्लेट जो तांबे की थी उसे भी करके दिखा देते हैं इंस्टेंटली साफ। यह प्लेट थी दोस्तों हमारे मंदिर की, एकदम तांबे की। ये भी थी थोड़ी सी काली हो रही थी, इस पर हल्का सा नमक डाला, थोड़ा सा विनेगर डाल दिया है। विनेगर डालते ही ये देगा इंस्टेंट रिएक्शन, एकदम फाइव टू टेन सेकेंड्स में क्लीन। तो तांबे को साफ करना है आपने नमक और विनेगर के साथ, पीतल को करना है कोलगेट के साथ। ठीक है दोस्तों, देखिए इंस्टेंट रिएक्शन। बॉटल भी दिखाते हैं जहां डाला था हमने नमक और विनेगर। देखिए आधी एक स्ट्रिप कितनी साफ है और साइड में कितनी गंदी है। प्लेट भी देखिए, जहां थोड़ा थोड़ा ब्लैक रह गया वहां हमारा विनेगर और सॉल्ट नहीं लगा, नीचे सारा लग गया एकदम क्लीन। और ये देखिए भाई वाह, कोलगेट से क्या बढ़िया पीतल साफ हुआ है। तो आप भी अपने घर का पीतल और तांबा ऐसे साफ करें। स्टील के लिए तो अभी मैंने आपको बेकिंग सोडा और विनेगर करके दिखाया ही था उस कैटल के पीछे। अगर आपके घर में ऐसा कोई बचा हुआ पत्ता है दवाइयों का और कैंची हो गई है ढीली, तो आपने सुना होगा कैंची एल्यूमिनियम फॉइल से तेज़ होती है और इस पर तो एल्यूमिनियम फॉइल ऑलरेडी लगी होती है, बैक साइड पे ये लगी हुई है जैसे सिल्वर सिल्वर, साथ में थोड़ा सा प्लास्टिक मिल गया है, तो इसकी मदद से कैंची तेज़ होती है। आप इसमें फटाफट कट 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 चलाएं, आपकी कैंची की धार ज़रूर तेज़ होगी। बहुत ही ऐसी अच्छी इंटरेस्टिंग टिप्स दोस्तों मैंने यूट्यूब पे भी डाली हैं। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पे देख रहे हैं, यूट्यूब पे देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लें चैनल को, लेकिन अगर फेसबुक पे देख रहे हैं पेज को फॉलो करने के साथ साथ इसी के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है, वो हमारे यूट्यूब चैनल की टिप्स तक ले जाएगा। दोस्तों आपके ऐसे जो कद्दूकश करने वाली चीज़ें होती हैं उसमें कभी-कभी गंद फंस जाता है, गैस से काफ़ी ज़्यादा दूरी पर रखें इसको और इसके बाद ये जो गंदगी है इसको साफ़ करेंगे। गैस से थोड़ा दूर रखें और अगर अच्छा स्टील हो आपके पास तो ही गैस के ऊपर ऐसे थोड़ी सी दूर लेके जाएं। उससे क्या होगा, आपका गंद मेल्ट करेगा हल्का सा और उसके बाद इसे ब्रश की मदद से अच्छे से रगड़ें, क्योंकि जब भी हम कोई चीज़ कद्दूकश करते हैं और अगर इसमें जर्म्स है तो वो हमारे खाने में जा सकते हैं, तो इसलिए वो जर्म्स ना जाए। देखिए कितने अच्छे से हमने क्लीन करा है।
दोस्तों मूंगफलियाँ काफ़ी ज़्यादा दिन तक स्टोर करनी है तो देखो मूंगफलियाँ खुश्क होनी शुरू हो जाती हैं, सीलने लगती हैं। इनको ज़्यादा दिनों तक स्टोर करना है तो क्या करिए, एक पैन ले लीजिए और इसमें इन मूंगफलियों को दो से तीन मिनट के लिए हल्का रोस्ट कर लीजिए। उसके बाद ये कहीं ज़्यादा दिन आपकी टिक पाएंगी रोस्टेड मूंगफलियाँ। अगर आप पोहे में, इसका दलिए में कहीं भी इस्तेमाल करते हैं घर में किसी भी डिश में, तो ये ज़्यादा दिन तक चलेंगी और आपको बढ़िया स्वाद देती रहेंगी। इसलिए इनको हमने क्रिस्प रोस्ट करके ही स्टोर करना है। ये देखिए कितना अच्छे से क्रिस्प हो गई है। अगली ट्रिक की तरफ चलें, एक हेल्दी ट्रिक है अगली वाली। मखाने, क्या आप जानते हैं कैल्शियम का बहुत बड़ा सोर्स है। दूध बॉयल करते वक्त, पीते वक्त आप इसमें थोड़ा मखाने डाल लें, आपकी बोन्स के लिए बहुत ही बढ़िया कैल्शियम का सोर्स है ये मखाने। आपको स्वाद तो देंगे ही, लेकिन इसके जो बॉडी में फ़ायदे हैं वो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया हैं। आपके रिजल्ट्स बॉडी में, हड्डियों की पावर में काफ़ी अच्छे मिलते हैं। ज़रूर ये ट्रिक अपनाएं, मज़ा आएगा आपको, स्वाद भी अच्छा लगेगा और सेहत तो साथ में, भाई वाह क्या कहने। तो ऐसा दूध पियेंगे तो एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए। तो दोस्तों अगली ट्रिक है हमारी, आपको बता दें हमारे को कभी-कभी इंस्टेंट चाहिए होते हैं बादाम भीगे हुए, लेकिन हम भिगाना भूल जाते हैं। तो इंस्टेंट भीगे हुए बादाम पाने के लिए क्या करें, उनको गैस पे 20 से 30 सेकंड के लिए हल्का सा गर्म कर लें। उसके बाद छीलेंगे, इंस्टेंट छील जाएंगे। और आपको एक चीज़ और बता दूं, छीले हुए बादाम के फ़ायदे कहीं ज़्यादा हैं बिना छीले हुए बादाम से। तो छीले हुए बादाम खाएंगे तो बहुत फ़ायदे हैं शरीर को दोस्तों। तो ऐसे इंस्टेंट छील सकते हैं बादाम। मैं चलता हूँ, यही थी मेरी आज की बहुत ज़बरदस्त टिप्स एंड ट्रिक्स। दोस्तों आप देख लीजिए बादाम कितनी अच्छी छिला है, जल्दी छिला है। लेकिन आपसे जाते जाते रिक्वेस्ट करूँ, हमारे पेज को फॉलो और इस वीडियो को शेयर करना मत भूलना, ताकि आपके सारे फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ से बढ़िया टिप्स और ट्रिक्स पहुंच सके। वीडियो को ज़रूर लाइक करें ताकि हमारे को मोटिवेशन मिलता रहे आपके लिए ऐसे अच्छे अच्छे ढेर सारे टिप्स और ट्रिक्स बनाने के लिए। फ्रेंड्स मैं चलता हूँ, अपना अपनी फैमिली का ध्यान रखें। Bye bye, take care, God bless you all.